दोस्तों, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मिलके बनाते हैं सूजी का बहुत ही स्वादिष्ट केक। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इतना स्पॉन्जी, इतना मुलायम, मुंह में जाते ही घुल जाने वाला ये सूजी का इंस्टेंट केक घर में कैसे बनाना है और बहुत ही बढ़िया ये केक बन करके तैयार होगा। फ्रेंड्स, जब भी बच्चों का मन हो आप इस तरीके से ये suji ka cake घर में इंस्टेंट तैयार कर सकते हैं और सभी को खुश कर सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या सामान चाहिए होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सूजी ले ली है। वैसे सूजी तो मैंने बारीक वाली ही ली है, लेकिन आप यहाँ पे मोटी सूजी लें या फिर बारीक सूजी लें, दोनों ही सूजी को हमें मिक्सी में ज़रूर चला लेना है। इसका एकदम फाइन पाउडर बना लेना है। तो चलिए भाई, फटाफट से मैंने ले लिया है मिक्सी का जार और मैंने यहाँ पे डेढ़ कटोरी सूजी का यूज़ किया है। फ्रेंड्स, मेजरमेंट ध्यान रखिएगा कि मैंने यहाँ पे डेढ़ कटोरी सूजी का ही यूज़ किया है। फटाफट से इसको बंद करते हो, फटाफट से इसे हम पीस लेते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ। तो लीजिए भाई, हमने सूजी को पीस करके तैयार कर लिया है। फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए आटे के फॉर्म में आ गई है, लेकिन बिल्कुल आटा नहीं बनी है, क्योंकि फ्रेंड्स सूजी को जितना भी पीसो ना, हल्का सा उसमें दरदरापन रहता ही है। तो बस जितना हो सके आप इसे स्मूथ कर सकते हैं। तो देखिए आटे की तरह हो गई है। चलिए फटाफट से सूजी को रखते हैं साइड में, एक मिक्सिंग बोल ले लेते हैं। और अब मैंने यहाँ पे जो दस रुपये वाला अमूल का दही आता है ना, उसका यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स, थोड़ा दही हमें चाहिए होता है, क्योंकि दही डालने से जो हमारा केक है ना वो बहुत ही मुलायम बनता है। प्लस जब हम इसे बेक करेंगे ना तो खटास के कारण ये एक्टिवेट हो जाता है। दही से खटास बिल्कुल भी नहीं आती है, लेकिन थोड़ा सा मतलब स्पॉन्जी बनता है, मुलायम बनता है, तो यहाँ पे ज़रूर ऐड करना है। तो ज़्यादा नहीं, सिर्फ ये मैंने थोड़ा सा ही लिया है, क्योंकि इसमें अस्सी या पिचासी ग्राम ही दही होता है, तो लगभग तीन चार बड़े चम्मच के करीब दही लेना है। चलिए यहाँ पे हम लेंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। तो आप देख सकते हैं मैंने छोटी कटोरी ली है, उसमें चौथाई कटोरी के करीब हमने तेल यहाँ पे डाला है। तेल डालने से जो केक है ना वो मुलायम बनता है, बहुत ही सॉफ्ट बनता है। तो चलिए यहाँ पे मेजरमेंट ध्यान रखिएगा कि चौथाई कटोरी हमने यहाँ पे तेल लिया है। तेल में फ्रेंड्स खुशबू वगैरह ना हो, सिंपल तेल हो। रिफाइंड ऑयल का यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। बटर डालें तो और भी अच्छा रहेगा, लेकिन हर किसी के घर में बटर या घी की सुविधा नहीं होती है, तो मैंने इसीलिए रिफाइंड ऑयल ही यूज़ किया है। चलिए दही और तेल को हम बढ़िया से मिक्स करेंगे। तो इस तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है कि तेल अलग ना रहे और जो दही है ना वो भी अलग ना रहे, तो एक ही में दोनों को मिल जाना है। बस एक दो सेकंड के लिए हमने फेंट लिया है। चलिए अब फटाफट से यहाँ पे मैं ले रही हूँ चीनी। तो चीनी फ्रेंड्स मैंने मिक्सी में पीस ली थी।
पीस करके ही यहाँ पे ऐड करेंगे तो बढ़िया रिज़ल्ट आएगा। तो मैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी डाल रही हूँ एक कटोरी। फ्रेंड्स, अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद हो केक तो आप यहाँ पे ज़्यादा चीनी भी ऐड कर सकते हैं। ये मैंने ले लिया है वनीला एसेंस। फ्रेंड्स, ये बेकरी में या फिर जो है स्टोर वगैरह होते हैं ना, उनमें ये इजीली मिल जाता है। बीस पच्चीस रुपए की बॉटल मिलती है। इससे बहुत बार केक बना सकते हैं। तो बस ज़्यादा नहीं डालना, सिर्फ छः सात आठ बूंद ही हमें यहाँ पे डालना है। इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। फ्रेंड्स, परेशान मत होइए, अगर आपके पास वनीला एसेंस नहीं है तो आप कोई भी दिक्कत नहीं है, इलायची का पाउडर अच्छे से बना करके भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। या फिर केवड़ा एसेंस डाल सकते हैं। कुछ भी नहीं हो तो हल्का सा गुलाब जल भी डाल दीजिएगा, थोड़ा सा फ्लेवर चाहिए, ना हो तो आप इसे सिंपल ही बना सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। चलिए चीनी, दही और जो है तेल को भी मैंने अच्छे से एक दो मिनट के लिए विस्क कर लिया है। अब यहाँ पे हम सूजी ऐड करेंगे। तो पूरी डेढ़ कप मैंने सूजी इस स्टेज पे ऐड कर लिया। फटाफट से एक कप दूध लेंगे। फ्रेंड्स, दूध यहाँ पे नॉर्मल टेम्परेचर का होना चाहिए, ना ज़्यादा मतलब गर्म भी नहीं होना चाहिए और ठंडा भी नहीं हो जाए। दूध ठंडा हो जाए गर्म करने के बाद तभी यहाँ पे यूज़ करना है। चलिए थोड़ा थोड़ा दूध डाल करके हम इसे बढ़िया से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जब हम दूध डालेंगे ना तो दूध डालने से भी इसका कलर बहुत अच्छा आता है, क्योंकि जब दूध बेक होता है ना तो गोल्डन कलर आता है, जो कि बड़ा ही अच्छा लगता है। तो चलिए फटाफट से हम थोड़ा थोड़ा दूध डाल करके इसे बढ़िया से मिक्स करेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स एक कप पूरा दूध यहाँ पे यूज़ हो जाएगा। जो सूजी है ना वो दूध एब्जॉर्ब करती है, दूध हो या पानी, सूजी जो है एब्जॉर्ब ज़्यादा करती है। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा तो यहाँ पे दूध नहीं लगेगा, लेकिन एक डेढ़ कप के करीब यहाँ पे दूध लग जाएगा पूरे केक बनाने के प्रोसेस में। तो चलिए अभी भी मुझे ये थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो जो भी हमारा बचा हुआ दूध था तो वो मैंने यहाँ पे पूरा ऐड कर दिया। पूरा एक कप दूध अभी हमने यहाँ पे यूज़ कर लिया है। तो चलिए एक दो सेकंड के लिए हम इसे और अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो इसकी कंसिस्टेंसी है ना ये बिल्कुल मेंटेन हो जाए और जिस कंसिस्टेंसी का हमें चाहिए वो कंसिस्टेंसी हमें मिल जाए। तो आगे मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी कि कंसिस्टेंसी हमें कैसी रखनी है। तो चलिए एक दो सेकंड के लिए हम इसे बढ़िया से फेंट भी लेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स फेंटने से ना थोड़ी सी इसमें हवा भरती है, तो एक ही साइड में आप देख रहे होंगे कि मैं फेंट रही हूँ, हवा भर जाती है ना तो उससे स्पॉन्जी केक फूल करके तैयार होता है। तो ज़रूरी है कि आप इसे फेंटें ज़रूर, तो ज़्यादा नहीं फेंटना है, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत फेंटेंगे ना तो उतना बेस्ट रिज़ल्ट आपको मिलेगा। तो चलिए भाई मैंने केक को फेंट लिया है, अब मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी चम्मच से दिखाती हूँ।
तो चलिए विस्कर को रखते हैं साइड में और एक स्पून से मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना स्मूथ और शाइनी ये लग रहा है। तो देखिए मैं डाल रही हूँ ना तो इसमें रिविन बन रहे हैं, लेकिन रिविन नीचे इवनली बैटर में घुल जा रहे हैं। तो चलिए बस इस कंसिस्टेंसी का हमें बैटर तैयार कर लेना है। अब क्या करना है, इसको हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे रेस्ट करने के लिए, क्योंकि सूजी फूलेगी ना तो बेस्ट रिजल्ट आएगा। तो चलिए 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तो 10 मिनट बाद हम इसे चेक करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए फटाफट से मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, 10 मिनट बाद ये कितना गाढ़ा हो गया, क्योंकि सूजी ने ना दूध को अच्छे से एब्जॉर्व कर लिया, सूजी अच्छे से फूल भी गई है। तो अब यहाँ पे हमको आधा कप से थोड़ा सा कम मैंने लिया है दूध, और इतना दूध की हमें अभी और ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि फ्रेंड्स सूजी ने दूध अच्छे से एब्जॉर्व कर लिया है, इसकी कंसिस्टेंसी थिक हो गई है। तो थोड़ा-थोड़ा दूध डाल करके हमें वापस से उसी कंसिस्टेंसी में इसे लाना है, क्योंकि कंसिस्टेंसी का फ्रेंड्स केक बनाते समय ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। अगर गाढ़ा बैटर होगा ना तो केक हार्ड बनेगा, पतला कर देंगे तो केक जब हम खाएंगे ना तो टूटने लगेगा। तो कंसिस्टेंसी का जो है प्रॉपर ध्यान देना है। जिस कंसिस्टेंसी का मैं बता रही हूँ उस कंसिस्टेंसी आप ध्यान से समझ लीजिए, तभी आएगा एकदम परफेक्ट रिजल्ट। तो चलिए भाई, यहाँ पे मुझे आधा कप से थोड़ा सा कम दूध की और ज़रूरत पड़ी है और हमने इसे बढ़िया से फेंट लिया है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ना ये ज़्यादा थिक है ना ज़्यादा पतला है। तो वापस से हमने उसी कंसिस्टेंसी का इसे तैयार कर लिया है। तो चलिए फटाफट से अभी इसे हम जो है रखते हैं साइड में, और इसको डेकोरेट करने के लिए मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ी सी टूटी फ्रूटी। तो फ्रेंड्स मेरे पास यहाँ पे ग्रीन, ऑरेंज और रेड कलर की टूटी फ्रूटी हैं, मैं इससे ही इसमें डाल रही हूँ। फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स डालना चाहें तो आपकी मर्ज़ी है, आप यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं या फिर आप थोड़े बहुत फ्रूट्स डाल सकते हैं, जैसे इस समय मैंगो आ रहा है, जो भी आपका मन हो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। लेकिन बच्चों को ना थोड़ा सा टूटी फ्रूटी वाला केक ज़्यादा पसंद आता है, क्योंकि ये देखने में भी कलरफुल लगता है और बहुत टेस्टी भी लगता है। जब आप इसे खाएंगे ना, जो टूटी फ्रूटी आपके मुंह में आएगी ना, हल्की सी टूटी फ्रूटी में जो मिठास होती है ना, वो हमारे केक को बैलेंस करती है। अगर चीनी हमने कम भी डाली होगी ना तो भी बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो चलिए हमारा बैटर तैयार है। अब यहाँ पे मैंने एक ख़राब सा बर्तन लिया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ख़राब बर्तन ही लीजिएगा, क्योंकि बेक करने में नया बर्तन लेंगे ना तो वो बहुत ख़राब हो जाता है। तो ये मेरी कढ़ाई बहुत पुरानी पड़ी हुई थी, तो मैंने इसी में ही केक जो है बेक किया है। तो चलिए इसमें थोड़ा सा डालते हैं नमक और अब यहाँ पे हम रखेंगे एक स्टैंड और लिड से हम इसे कर देंगे कवर। जब तक ये गर्म हो रहा है तब तक के लिए दूसरी तैयारी करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए देसी अवन बन करके तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स जो नमक डाला है ना सर टेम्परेचर बहुत हाई होगा और केक हमारा बढ़िया से बेक होगा, जैसे हमने ओवन में बेक किया है। तो चलिए आपके पास केक टीन हो तो केक टीन ले लीजिए, वरना इस तरीके का पुराना पतीला हो तो भी आप ले सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स नए बर्तन का आप यहाँ पे यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि बेक करते समय ना या तो बर्तन चिटक जाते हैं या फिर उनका कलर बहुत ख़राब हो जाता है। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप पुराने से पुराना बर्तन जो आपका यूज़ कम होता हो उसका ही यूज़ करिए। तो फ़िलहाल मैंने यहाँ पे केक टीन को अच्छे से कर लिया है ग्रीस, और अब यहाँ पे मैं देसी जुगाड़ बता रही हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने गेहूँ वाला आटा ले लिया है और इसको हम पूरे में अच्छे से डस्ट कर लेंगे। तो पूरे के पूरे आटे को तेल के ऊपर जब हम डस्ट कर लेते हैं ना, तो जो हमारा बैटर है ना केक का, हम इसमें डालेंगे वो इवनली जो है निकल आएगा, बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। फ्रेंड्स अगर बटर पेपर हो तो आप ज़रूर ऐड कीजिएगा, मेरे पास है लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि हर किसी के पास बटर पेपर नहीं होता है। तो बिल्कुल सिंपल तरीके से देसी जुगाड़ करेंगे और अपना काम चलाएंगे। तो चलिए मैंने आटा डाला है और आटे को हम इस तरीके से चारों तरफ फैला लेंगे। जो भी फालतू का आटा बचेगा ना तो उसको हम वापस से निकाल लेंगे। तो आटा हमने बिल्कुल अच्छे से कोट कर लिया है, साइडों में भी बढ़िया से कोट कर लेना है ताकि जब हम इसे बेक करें तो बिल्कुल भी ये चिपके नहीं। तो चलिए भाई हमारा बैटर तो हमने पहले ही तैयार कर लिया था। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है बेकिंग पाउडर। फ्रेंड्स ये बेकिंग पाउडर केक बनाने के ही काम में आता है, इससे केक बहुत बढ़िया बनता है। तो बेकिंग सोडा मत लीजिएगा, बेकिंग पाउडर का ही यूज़ करिएगा। तो चलिए आधा छोटा चम्मच के करीब मैंने बेकिंग पाउडर यहाँ पे लिया है। इनो हो तो आप इनो भी डाल सकते हैं। हल्का सा पानी डालेंगे जो है बेकिंग पाउडर के ऊपर ताकि ये एक्टिवेट हो जाए। तो देखिए मैंने जैसे पानी डाला है ना तो ये एक्टिवेट हो गया है, यानी इसमें बबल से बनने लगे हैं फ्रेंड्स। और जब भी हम बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा का यूज़ करते हैं ना तो हल्का सा कुछ खट्टा ज़रूर डालते हैं ताकि इनो हो या फिर बेकिंग पाउडर या फिर बेकिंग सोडा बढ़िया से रिज़ल्ट आए उसका, यानी बढ़िया से काम करते। तो जब भी आप थोड़ा बहुत खट्टा डालेंगे ना तो रिज़ल्ट देखिएगा बहुत बढ़िया आता है। तो इसीलिए हमने पहले दही डाला है ताकि जो भी हम बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा डालें ना वो बढ़िया से एक्टिवेट हो जाए और प्रॉपर हमें रिज़ल्ट आए। तो चलिए अच्छे से मैंने बेकिंग पाउडर डाल के इसे बढ़िया से फेंट लिया है। अब यहाँ पे केक टीन जो हमने ग्रीस करके रखी थी ना उसमें हम सारा का सारा बैटर भर देंगे। तो जो भी हमारे जो बाउल में लगा है ना उसको भी स्पैचुला के सहायता से हम बढ़िया से निकाल लेंगे। तो लीजिए भाई हमने इसको निकाल लिया है, बिल्कुल भी बाउल में नहीं लगा है। और फटाफट से बाउल को भी हम क्लीन कर लेंगे। और अब हम क्या करेंगे, इसे टैप टैप करेंगे।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे टैप टैप्स करने से क्या फ़ायदा होता है ना, ये इवनली भी हो जाता है, प्लस जो इसमें थोड़े बहुत बबल्स होंगे ना वो भी निकल जाते हैं। तो चलिए भाई, जो हमने पहले टूटी फूटी डाली थी वो तो बैटर के अंदर ही हो गई। ऊपर से मैं इसे थोड़ी सी टूटी फूटी और डाल रही हूँ ताकि जो हमारा केक बने ना वो देखने में काफ़ी अच्छा लगे। तो फ्रेंड्स टूटी फूटी डालने में कंजूसी मत कीजिएगा, मैंने अंदर भी अच्छे से डाली है, ऊपर भी बढ़िया से लगाई है। तो चलिए कढ़ाई हमारी अच्छे से गर्म हो गई है और अब हम इसको रख देंगे सीधे कढ़ाई में। कढ़ाई बहुत गर्म है, फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिए और इसको हम बीच में कर लेंगे ताकि जो हीट है ना ये बीच में प्रॉपरली लगे। तो चलिए भाई, अब कुछ नहीं करना है, कवर कर देना है। कवर करके छोड़ देंगे हम इसे 30 से 40 मिनट के लिए। फ्रेंड्स गर्मियों में जो हमारा केक है ना वो 30 से 40 मिनट में ही बेक हो जाता है, लेकिन अगर सर्दी में केक बनाएंगे ना तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो चलिए इसे बढ़िया से पकने देते हैं। तो फ्रेंड्स इसे पकते हुए 15 से 20 मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं किनारों से ये हल्का सा जो है ब्राउन दिख रहा है और केक हमारा अच्छे से फूल भी रहा है। तो मैं भी आपको दिखाती हूँ साइडों से। फ्रेंड्स ये देखिए कितना ऊपर को उठ रहा है। तो चलिए अभी हम इसे कवर नहीं, मतलब खोलेंगे नहीं, कवर ही रहने देंगे। और अब हम इसे चेक कर लेते हैं क्योंकि 30 से 35 मिनट हो गए हैं इसे पकते हुए। वाओ फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया रिजल्ट आया है, केक भी हमारा कितना बढ़िया फूल गया है। तो चलिए एक टूथपिक ले लेंगे, इसके अंदर डालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल टूथपिक हमारी क्लीन निकल रही है, बिल्कुल भी बैटर चिपक नहीं रहा है। ये इंडिकेशन होता है कि केक हमारा प्रॉपरली बेक हो चुका है। तो फ्रेंड्स आपको ये देसी अवन कैसा लग रहा है मुझे कमेंट्स करके बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए मैंने गैस को कर दिया है बंद और इसे मैं कवर करके छोड़ दूंगी 5-6 मिनट के लिए, क्योंकि इसमें काफ़ी हीट है ना, उससे भी केक का कलर नीचे काफ़ी अच्छा आएगा। तो चलिए 5-10 मिनट के बाद मैंने इसे निकाल लिया था। और फ्रेंड्स देखिए इसने किनारे छोड़ दिए हैं, पहले ही मैंने चाकू वगैरह का अभी बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है इसके कॉर्नर को छुटाने के लिए। पहले से ही ये इतना प्रॉपरली पका हुआ है ना कि खुद ही इसने जो है केक टिन को छोड़ दिया। तो बस एक प्लेट लेंगे, पलटेंगे, हल्का हल्का टैप करेंगे। वाओ, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया रिजल्ट आया है, कितना प्यारा कलर भी आया है और कितना स्पॉन्जी फ्लफ़ी। और जब आप इसे खाएंगे ना तो बहुत ही सॉफ्ट ये बना हुआ है। तो भाई देखिए कलर कितना बढ़िया आया है, जो हमने टूटी फूटी डाली थी वो पीछे से भी कितनी सुंदर दिखाई दे रही हैं। तो कर गया ना मन फ्रेंड्स आपका भी इसे बनाने का।
तो देखिए फ्रेंड्स, कितना स्वादिष्ट केक हमने घर में इंस्टेंटली बना करके तैयार किया है। तो जब भी आपसे बच्चे केक मांगे फ्रेंड्स 30 से 40 मिनट में ये केक आप इंस्टेंटली घर में बना के बच्चों को दीजिए। बच्चे इसे देख के खुश हो जाएँ क्योंकि बहुत ही कलरफुल ये बना है। टेस्ट तो इतना गजब का है ना कि मुँह में रखते ही घुल जाएगा, बहुत ही नरम। तो चलिए भाई, मैं इसको कट करके भी आपको दिखा देती हूँ। अच्छे से तो ठंडा नहीं हुआ है, हल्का गुनगुना ही है। वीडियो मुझे शूट करने की जल्दी रहती है तो मैं इसे कट कर रही हूँ, लेकिन जब भी आप इसे कट के करिए या खाइएगा तो प्रॉपर ठंडा कर लीजिएगा, तभी बढ़िया भी लगेगा, टेक्सचर भी बढ़िया आएगा। तो लीजिए भाई, आप देख सकते हैं बढ़िया से प्रॉपर पका हुआ है और बहुत ही मुलायम, बहुत ही बढ़िया, खाने में बहुत टेस्टी फ्रेंड्स ये बना था, बच्चों को बहुत पसंद आया। तो मेरे यहाँ तो भाई सारा का सारा केक तुरंत ही चट हो गया। तो फ्रेंड्स आई होप आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। मेरी मेहनत, मेरी क्रिएटिविटी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स भाई मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। बहुत टेस्टी बनाए, आप भी बनाइए।